नमसकार दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूँ दोस्तों चुनाओं में जीत हार होती रहती है लेकिन असीललेता वही है जो अपने हार के कारणों की सच्चाई का पता लगा सके हार के क्या कारण रहें उसकी समिक्षा होनी चाहिए जीत के क्या कारण रहें उसे और कैसे बहतर किया जा सकता है इसकी भी समिक्षा होनी चाहिए लेकिन हार के कारणों पर दोस्तों मन्थन करना बहुत ज़ादा जरूरी है दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में BSP के वोट शेर की बात करने वाले हैं कि BSP आखिर कैसे 2014 के दौर में चली गई क्या कारण हो सकते हैं दोस्तों BSP के हार के बहुत सारे कारण है कुछ कारणों पर हम भी चर्चा करेंगे लेकिन दोस्तों इस चुनाव नतीजे के बाद एक बात तो तैं हो चुकी है जिसे आप सभी को भी मानना चाहिए कि BSP पर जो लेबल लगाया जा रहा था कि BSP BJP की B team है वो दोस्तों यहाँ पर नजर नहीं आया वो एक कहा जा रहा है कि भाई ये ऐसा लगता है कि किसी भी नेता को किसी भी पार्टी को कम से कम B team नहीं कहना चाहिए किसी पार्टी की कोई अपनी मजबूरी होगी कोई पार्टी किस मजबूरी में है कौन जानता है एक शेर भी है कि कोई तो मजबूरियां रही होंगी यूही कोई बेवफा नहीं होता और मायवती जी दोस्तों लगातार कहती रही कि भाई हम तो इंडिया में नहीं आएंगे हम तो गटबंधन नहीं करेंगे गटबंधन करेंगे तो वोट नहीं ट्रांसफर होगा अब मायवती जी के इन ही कारणों को लेकर सोशल मीडिया में भी 400 पार का सपना देख रही थी पूरे देश में वो 240 पर सिमट गई दोस्तों बड़ी खबर क्या है बड़ी खबर ये है कि भारतिये जनता पार्टी बहुमत नहीं हासिल कर पाई शर्मनाखार हुई है जब NDA बनाएंगे जोड तोड़ करके तब जाकर ये 272 पार कर पाएंगे तब भी ये 300 के अंदर सिमटे हुए हैं पूरी की पूरी NDA दोस्तों 300 के अंदर सिमट गई है और उत्तर परदेश में भारतिये जनता पार्टी 80 सीटों का सपना देख रही थी वो भारतिये जनता पार्टी उत्तर परदेश में 40 सीटों के अंदर दोस्तों सिमट कर रहे ग और माया वती जी को भी इसमय मन्थन करना होगा सिर्फ मन्थन से काम नहीं बनेगा उन्हें दोस्तों जो कारण हैं असली कारण हैं वहां तक पहुचना पड़ेगा देखे बहन जी दूरदर्शी नेता है बड़ी नेता है और बहन जी का अभी भी लोग सम्मान करते हैं ऐसा जी धार लगी रहती है, 14 में भी 0 आया, 19 में 10 आया था, इस बार 0 आया, तो चलिए अगली बार सबक लिया जाएगा, फिर से होंगी, रिवाइब होंगी, और नहीं होंगी तो खुझ जेलेंगी, नहीं होंगी तो खुझ जेलेंगी, वोट शेर कितना इस पर पहले बात करते ह बार चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, क्यों हारी माया उती जी उतो चर्चा करेंगे ही जाथी साथ वोट शेर की बात करते हैं, चलिए दो, यूपी में सबसे पहले नजर दोड़ाते हैं दोस्तों, उत्तर परदेश की मैं बात करूँ तो भारतिय जनता पार्टी को उत्त दश्मलो चार-च्छे फीजदी वोट शेर हासिल हुआ है, वहीं दोस्तों, अगर मैं बीएस पी की बात करूँ तो बीएस पी इस बार नौ दश्मलो तीन नौ प्रतिशत वोट शेर हासिल किया है बीएस पी ने, इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ, कि बीएस का जो वोट शेर 13% 19% पे था वो दोस्तों सीधे सीधे घट गया अगर मैं आपको विधान सभा के चुनाओ की बात करूं दोस्तों विधान सभा में इनका वोट शेर 13% था 2019 में 19% था अब 19% से आप देखिए तो मायवती जी का वोट शेर 10% घट गया और अब देखिए एक च करना चाहता हूँ हो सकता है आप लोग इसे सहमत होंगे अब राजनिती उस तरह की नहीं रही कि आप किसी विशेश जाती समुदाय के लिए काम करें आप मुसल्मानों की पार्टी बने आप दलितों की पार्टी बने अब ये नहीं चलने वाला है दोस्तों मुझे ऐसा के ने उन्हें वोट किया डेढ़ लाक वोटों से उन्होंने जीत हासिल कर ली उनकी तो बल्ले बल्ले हो गई ब्यस्पी जीरो आ गई उनकी एक सीट आ गई तो आदमी खुद को क्या समझेगा वो तो यहीं कहेगा ना कि हम तो जो कहते थे वही हुआ बहन जी डर रही है ब वोट शिर घट गया है आपकी सीटे घट गई है दोस्तों जाहिर तोर पर आपकी आलोचना होगी और होनी भी चाहिए आपकी आलोचना होनी चाहिए मायवती जी और देखे नाराजगी बताओं आपको मायवती जी से नाराजगी क्या हुई आकाश अनन जी को इन्होंने ज चून चार प्रतिशत वोट शेर हासिल किया है। लेकिन ये लोग भी कुछ नहीं करेंगे किताबों से अब ज़्यान नहीं मिलता है जमीन पर उतरना पड़ेगा। लोगों ने वोट किया। इंडिया गडबंधन का जो वो फीबर था वो चड़ा रहा। और समाजवादी पार्टी को किसी ने क्यों चुना। अगर समाजवादी पार्टी 37-39 सीटे उत्तर प्रदेश में ला रही है। तो इसका मतलब आप समझ पा रहे हैं। क्यों समाजवादी पार्टी क्यों वो थोड़ी सेंटर में जाएगी। सीधे सीधे एक जनादेश दिया गया कि मोधी योगी का मॉडल उत्तर प्रदेश में नहीं चलेगा। यहाँ नफरत को मिटाने के लिए वोट किया गया। सम्विधान लोकतंदर को बचाने के लिए भी वोट किया गया। और राहूल गादी जी ने भी दोस्तों इसी तरफ इशारा किया है कि लोगों ने इंडिया को वोट क्यूं किया। चलिए आपको सुनाते है, राहुल गंदी ने क्या कुछ कहा है, देखे जरा. बहुत सारे लोग ने इसको नहीं बचाया, छुप रहे गए थे, मगर हिंदुस्तान के सबसे गरीब लोग, सबसे कमजोर लोग खड़े हो गए और उन्होंने इस कॉंस्टिटूशन का बचाया, तो सुना आपने दोस्तों राहुल गंदी जी को, राहुल गंदी जी क्या कह हैं कि लोगोंने संबिधान लोगतंत्र बचाने को लिए वोट किया, जो सामाजिक न्या की बात करेगा, जो संघर्ष करेगा, उसी को जनता पसंद करेगी, काट की हांडी बार बार नहीं चड़ती है, मायवती जी आप जब मुख्वंद्री थी तो आपने अच्छा काम कि अच्छा किया, और आप 2012 से सत्ता में नहीं हैं, क्यूं नहीं हैं, जनता आपको क्यूं पसंद नहीं कर रही है, आपके जो लोग हैं वो तो आपको पसंद कर रहे हैं, लेकिन उसमें भी गिरावट दर्श की गई, जागिये मायवती जी आप जागिये, अब बहुजन कुमार जी, ट्विटर पर आप होंगे तो जानते होंगे, एक बहुत बेतरीन लेक है, मैं चाहता हूँ दोस्तों ये लेक आप लोग ध्यान से सुनिये, बहुत ही मारक लेक लिखा है मायवती जी के नाम करांती कुमार जी ने, ये देखे क्या लिखा है, बियस पी को शून देली की, आकाश आनंत तूफानी प्रचार कर रहे थे, लेकिन बहुत मायवती जी ने एक मामुली बयान के लिए चुनाव की बीच में पार्टी की पदाधिकारी, उत्राधिकारी, कन्विनर पर से उन्हें हटा दिया, चौथा, कठोरता से बीजेपी पर प्रहार नहीं कि जबकि SP और कॉंग्रेस सोशल मेडिया पर बहुत ज़्यादा एक्टिव दिखे, तो दोस्तों ये पांच कारण, ये पांच कारण क्रांती कुमार बता रहे हैं, ऐसे कई सारे बहुजन एक्टिविस्ट हैं, जो मायवती जी को जगा रहे हैं, सलाह दे रहे हैं, हाला कि कु इसी पार्टी विशेश या नेता विशेश के अंधभक्ती कर रहे हैं, तो वे खतरनाक है, दोस्तों खबर, हमारा काम है खबर दिखाना, जब कोई खबर आईगी तो आपको दिखाऊंगा, जो कुछ दिखेगा मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन नेता आगे तभी बढ़ उसे समझना पड़ेगा मायावती जी, अकेले आप क्या करेंगी, उम्र के इस पड़ाओ में आ गई हैं, अकेले आप ब्यस्पी को कैसे संभालेंगी, संगठन और कैसे मजबूत होगा, आप लोग सोशल मेडिया पर दिखते नहीं हैं, आप लाइव नहीं करती हैं, आप ट जादा नुकसान हो, तो दोस्तों बहुत सारे कारण हैं, हो सकता है आप लोगों को मेरी बात बुरी लग जाए, लेकिन मैं सच बोल रहा हूं, और सच बहुत कड़वा होता है, मैं चाहूं तो आपको अच्छे ची बाते करके चला जाओं, लेकिन दोस्तों जरूरी है आप लोगों को जाग रूख करना, दोस्तों मायावती जी ने घड़ बंधन ना करने को लेकर क्या कहा था, कि हम घड़ बंधन करते हैं तो वोट ट्रांसफर नहीं होता है, मतलब कि अगर समाजवादी पार्टी से घड़ बंधन करेंगी, तो समाजवादी पार्टी के जो इक्षा करनी चाहिए बहराल दोस्तों इस वीडियो में इतना ही तो दोस्तों मायावती जी का वोट पर्तिशत भी गिर गया है फिर से वो 2014 के मोड में चले गई हैं अब क्या करेंगी मायवती जी क्या करना चाहिए मायवती जी को अपनी पर्तकिरिया दोस्तों आप दीजिए मायवती जी को कोई सला देना चाहते हैं तो मायवती जी को सला दीजिए हो सकता है उनके लोग आपका वीडियो देखकर आपका सला देखक कुछ सीखें बहुत बहुत धन्वाद शुक्रिया